नमस्कार दोस्तों, देखिए, BPSC दरोगा से लेकर तमाम परिक्षाओं में पूछा जाता है राश्ट्रिये पार्टी के बारे में, कि कौन राश्ट्रिये पार्टी इन में से नहीं है, या राश्ट्रिये पार्टी होने के लिए क्या eligibility criteria हैं, देखिए, और अभी अभी current affair मे इसी साल 2023 में तीन पार्टी, ममता बनर जी की TMC, आप देख रहे हैं, त्रिनमुल कॉंग्रेस, डी राजा की CPI, Communist Party of India, और इनको तो पहचाने रहे हैं, सरत्पवार की National Congress Party को से राश्ट्रिये पार्टी का दर्जा चुना आयोग ने छीन लिया, देखिए, हम आपको दो मिन समझा देते हैं कि राश्ट्रिये पार्टी कहते किसको, किसको आखिर राश्ट्रिये पार्टी का दर्जा मिलता है, तो देखिए जरा साब, एक बार ध्यास देदें, तीन कंडिशन है दोस्तों, राश्ट्रिये पार्टी होने के लिए, तीन कंडिशन, राश्ट्रिये पा पार्टी अगर फुल्फिल करती है तो उस पार्टी को राष्ट्रिय पार्टी का दर्जा मिल जाता है देखे पहला कंडिशन है कि चार राज्यों में अगर कोई पाटी चार राजियो में अगर कोई पाटी राज यस्तर की पाटी का दर्जा रखती है तो वह अपने आप राष्त्रिय पाटी का दर्जा उसे चुना आयोग दे देता है दूसरा, अगर किसी पार्टी को चार राजियों में, या तो राजिस्तरियपाथी हो या चार राजियों में रिसेंट जो भी लोकसभा और विधान सभा का चुना हुआ हो रिसेंट अभी अभी यानि रिसेंट लोकसभा और विधान सभा के चुना में चार राजियों में छे परतिसत वोट सेयर हो, वोट सेयर, छे परतिसत वोट सेयर हो and यहां तथा लिखा हुआ है and कम से कम चार सांसद हो उसके, अलग-अलग चार राजियों से, चार सांसद कौन से कांसद, लोक सभा के, लोक सभा के Member of Parliament हो, चार राजियों में, अलग अलग चार राजियों में, छे परतिसत का लोख सभा या विधान सभा किसी में वोट शेयर हो, और साथ साथ इसके चार सांसद लोख सभा में हो, तीसरा दोस्तों, तीसरा कंडिशन क्या है? तीसरा कंडिशन है, कि लोख सभा के चुनाओं में तीन राजियों, तीन राजियों या इससे ज़्यादा भी हो सकता है, या अधिक लिख दिया हमने, यानि कम से कम तीन राजियों की बात करता है, कम से कम तीन राजियों या इससे अधिक राजियों में, लोख सभा की दो पर तीसत सीट दो पर तीसत सीट लोग सबम जैसे 500 अभी एंगलो इंडियन के हटने हटने के बाद 543 सीट है अगर दो परसंट उसका निकालेंगे तो तो 10-5 दूनी 10-43 दूनी 6 दस-10 अनलब 680 यानि कुल मिला के 11 लोग सबहा की 11 सीट को याद यह रखना है कि अगर तीन राज्य या उससे अधिक कम से कम तीन राज्य में लोग सबहा की दो परतिसत सीट उस पार्टी के पास हो या चार राज्यों में उस पार्टी को राज्य इस्तर की party का दरजा मिला हुआ हो या चार राज्यों में recent लोगसभा या विदान सभा के चिनव में 6 परतिसत वोटसेर के साथ उस party के लोगसभा में कम से कम 4 सांसद हो इन तीनों में से कोई एक थमाशी इन तीनों में से कोई एक सर्थ भी अगर कोई पार्टी पूरि करती है तो उसको राष्ट्रिय पार्टी का दर्जा मिल जाता है इस समय भारत में छे राष्ट्रिय जब आपको कड़ेंगे दो किर कुंद देखिसा ६ारत में स्पार्ट युष्ड इंटै को दो मिनित मेरे साथ ध्यान दीजिए युष्ड आपको क्लियर है एक फ़ीन देशनल पीपूल्स पार्टी नेशनल पीपूल्स पार्टी को नराच संगमा इस अध्यक्ष है इसके आमादमी पार्टी आमादमी पार्टी और शी प आमादमी पार्टी के अध्यक्ष बाढ़ा है 2012 नवंबर में इसका अगठन हुआ था अर्विंद केजरिवाल इसके अध्यक्ष और Communist Party of India इसको ऐसे भी लिखते है Communist Party of India यह मार्क्सवार्दी भारतीय कॉम्म्यूनिस्ट पार्टी जिसके अध्यक्स आपको पता ही होगा सीता-राम यह चूरी तो यह छे पार्टी भारत में ततकाल रास्ट्रिय पार्टी का दरजा देख लिए भारत में जो पार्टी होती न दो 60 पार्टि तो तुम सोच लो कि स्टेट पार्टी के गोगा चाववन जिसमें आर जे डी जे डी आप तमाम जानते हैं किसी दिन स्टेट पार्टी को भी हम आपको समझा देंगे देखिए अच्छा यह आपके सामने है जो अभी भारत की राष्ट्रिय पार्टिया हैं उनके अध्यक्ष हाल ही में अर्विन केजरिवाल की चार राज्यों में आपको हम समझाए भी तुरंट पीछे आप एकदम रिवीजन क पार्टी बहुजन समाज पार्टी मायावतीजी थे कंविनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यह मार्क्स वादी इसके साथ मार्क्स वादी के मार्ष्रिट लगा देंगे CPM है और यह आप देख रहे हैं कि आपको समझा देंगे बहुत जल्दी हम कोशिश करेंगे कि आप रेगुलर वीडियो आए दोस्तों आपने मुझे देखा मुझे सुना इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कोशिश करते रहेंगे हम कि आपके लिए रेगुलर वीडियो आती रहें धन्यवाद जय हिंद